हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं संजना और मैं स्वागत करती हूं आपका हमारे चैनल avyud academy में। Avyud academy एक करियर कंसल्टेंसी और साथ ही Digital Marketing Institute भी है। तो जैसे कि लॉकडाउन का टाइम है और हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं home based job, जिसको आप घर बैठे बिना इन्वेस्टमेंट के कर सकते हैं। तो कि data entry की जितनी भी जॉब्स हैं वो हम आपको यहाँ पे बताते हैं। तो दोस्तों, हम पहली जॉब की बात करने जा रहे हैं। तो पहली जॉब में मैं आगे कंपनी प्रोफाइल की बात करती हूँ। तो जो कंपनी है वो है Blossom Soft Solutions Private Limited. Experience की बात करें तो फ्रेशर्स टू वन ईयर। तो सैलरी आपको मिलने वाली है फिफ्टी थाउजेंड मिनिमम और maximum one point five lakh per year. और साथ ही लोकेशन आपकी रहेगी हैदराबाद। वैसे तो जितनी भी जॉब्स होती हैं data entry की या फिर घर बैठे होती हैं वो ज़्यादातर घर से ही होती हैं, तो आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं, आप किसी भी स्टेट से अप्लाई कर सकते हो। तो चलिए जॉब डिस्क्रिप्शन की बात करते हैं। तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की मैं बात करूं तो यहाँ पे हाउस वाइफ स्टूडेंट्स जो हैं आराम से अप्लाई कर सकते हैं। और ये job full time part time जो आप चुनना चाहें वैसे आप कर सकते हैं। आप महीने में पचास से दस हज़ार रुपये कमा सकते हैं, वो आप पे डिपेंड करता है कि आप कैसे कमाना चाहते हैं। और आपकी बेसिक नॉलेज होनी चाहिए कंप्यूटर और इंटरनेट में। साथ ही आपको कंप्लीट ट्रेनिंग आपकी स्टार्ट हो जाएगी यहाँ पे अगर आप काम करते हैं तो। और साथ ही बेनिफिट आपको मिल दिया जाएगा, कोई टारगेट नहीं होगा, कोई टाइम नहीं होगा। और डेली और वीकली पेमेंट्स आपको अवेलेबल रहेंगी कि आप कौन सी पेमेंट लेना चाहते हैं वो आप पे डिपेंड होता है। जॉब इन्फो की बात करें आगे तो डिपार्टमेंट आपका रहेगा जनरल और अदर सॉफ्टवेयर, इंडस्ट्री रहेगी मैनेजमेंट कंसल्टेंसी। एजुकेशन की बात करें तो यहाँ पे अगर आप ग्रेजुएट हो या आप पोस्ट ग्रेजुएट हो तब भी आप एलिजिबल हो अप्लाई करने के लिए। अदरवाइज आप टेंथ पास हो या ट्वेल्थ पास हो तब भी आप आराम से अप्लाई कर सकते हो इस जॉब के लिए। दोस्तों की स्किल्स की बात करें हम आगे तो आपको बैक ऑफिस की नॉलेज होनी चाहिए, टाइपिंग स्पीड आपकी होनी चाहिए अच्छी, और साथ ही आप data entry operator रहोगे, बस इंटरनेट की आपको नॉलेज होनी चाहिए। तो दोस्तों चलिए अब दूसरी जॉब की तरफ बढ़ते हैं। तो जो कंपनी है वो है Rishika Softech Solution Consultancy Services. और वहीं एक्सपीरियंस की बात करें फ्रेशर्स टू थ्री इयर्स है, तो जो फ्रेशर्स हैं उनके लिए एक अच्छा चांस है अप्लाई करने के लिए और घर बैठे काम करने के लिए इस लॉकडाउन में। वहीं सैलरी की बात करूँ तो वन लाख है मिनिमम और मैक्सिमम सिक्स लाख पर ईयर। और वहीं लोकेशन की बात करूँ, वैसे तो आप ओवरऑल India से अप्लाई कर सकते हो, लेकिन जो कंपनी प्रेफर करेगी वो है आंध्र प्रदेश और करनाल। चलिए अब हम जॉब डिस्क्रिप्शन की बात करते हैं आगे। तो आप डाटाबेस में काम करोगे और उसको अपडेट करोगे और वीकली अपडेट आप कंपनी को भी दोगे। कोई एक्सपीरियंस की रिक्वायरमेंट नहीं है, फ्रेशर्स आराम से अप्लाई कर सकते हैं। आप पेमेंट ले सकते हो वीकली और मंथली, कोई टाइम बाउंडेशन नहीं है, कोई टारगेट नहीं है और ये बहुत आसान है। तो चलिए मैं आपको अब जॉब डिटेल बताने जा रही हूँ, जिसमें मैं आपको बताऊंगी कि कितनी जॉब निकाली है। तो यहाँ पे चार पोस्ट के लिए जॉब निकाली है, जिसमें वैकेंसीज जो हैं तीन जॉब में पंद्रह हैं और एक जॉब में पाँच है। तो चलिए बात करते हैं दोस्तों इन डिटेल्स की।
तो जो डाटा टाइपिंग प्रोजेक्ट है उसकी सैलरी है मिलेगी आपको मिनिमम टेन थाउजेंड और maximum fifty thousand per month. और ये प्रोजेक्ट जो है वो दो महीने के ही हैं और वैकेंसी आपकी रहेगी फाइव, तो आप आराम से अप्लाई कर सकते हो। वहीं जो सेकंड है वो है एक्सेल न्यूमेरिक एंट्री प्रोजेक्ट्स और साथ ही सैलरी की बात करूँ तो ten thousand to eighty thousand per month. Project आपका दो महीने का रहेगा और वहीं वैकेंसी आपकी फिफ्टीन रहेंगी। वहीं थर्ड है बॉक्स फॉर्म फिलिंग प्रोजेक्ट की जॉब, सैलरी आपकी रहेगी टेन थाउजेंड मिनिमम और maximum thirty thousand per month. Project आपके रहेगा दो महीने का और वहीं वैकेंसीज निकली हैं पंद्रह। वहीं जो थर्ड है manual hand writing project, salary आपकी रहेगी ten thousand twelve thousand minimum और मैक्सिमम आपकी twelve thousand per month. Project रहेगा दो महीने का और वैकेंसी रहेंगी पंद्रह। तो यहाँ पे आपको चार जॉब्स मिल रही हैं अप्लाई करने के लिए, जिसमें कि यहाँ पे टोटल फिफ्टी वैकेंसीज निकली हैं। आप घर बैठे कमा सकते हो और प्लस अपनी मुताबिक जॉब चुन सकते हो जौन सी आप चुनना चाहते हो। तो वहीं जॉब इन्फो की बात करूं दोस्तों मैं आगे, तो डिपार्टमेंट आपका रहेगा सेल्फ एम्प्लॉयड, फ्रीलांसिंग और data entry. इंडस्ट्री रहेगी बीपीओ और कॉल सेंटर। और एजुकेशन में आप ग्रेजुएट हो, पोस्ट ग्रेजुएट हो तब भी अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हो। अगर आप टेन ट्वेल्थ पास हो तो भी अप्लाई कर सकते हो। की स्किल्स में आपको जो है टाइपिंग स्पीड आपकी अच्छी होनी चाहिए, बैक ऑफिस की आपको नॉलेज होनी चाहिए, एम एस ऑफिस की आपको नॉलेज होनी चाहिए और साथ ही आपको कंप्यूटर ऑपरेट और इंटरनेट की नॉलेज होनी चाहिए, वो इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों तीसरी जॉब की अब हम बात करने जा रहे हैं आगे, जो कि data entry की ही जॉब है। लेकिन दोस्तों घर बैठे रहने पे आप जब काम करते हो तो आपको कुछ प्रॉफिट होते हैं, आपको कहीं नहीं जाना पड़ता। अगर आपको कुछ प्रॉब्लम है तो भी आप घर बैठे काम कर सकते हो और बिना इन्वेस्टमेंट के पैसा कमा सकते हो। प्लस आप खुद के बॉस होते हो, अगर आपको किसी के अंडर काम करना पसंद नहीं है तो आप आराम से घर बैठे इससे मनी अर्न कर सकते हो। अगर आप एक्स्ट्रा income करना चाहते हो तो भी आपके लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। तो दोस्तों कंपनी प्रोफाइल की बात करते हैं हम, तो जो कंपनी है वो है अयान कंसल्टेंसी। एक्सपीरियंस की बात करूँ तो फ्रेशर्स टू वन ईयर है। सैलरी आपकी रहेगी फिफ्टी थाउजेंड मिनिमम और मैक्सिमम वन लाख पर ईयर। और साथ ही जॉब डिस्क्रिप्शन की बात करूँ तो जो जैसे कि data entry are is related to the data input into a computerized database such as spreadsheet, documents and other systems. तो दोस्तों आपको ये सेक्टर हेल्प करता है बिजनेस में। जैसे कि बताया है data entry एक्टिविटीज़ जो है वो बहुत सारे लोगों को हायर करती है ताकि आप घर बैठे आराम से अपनी ड्यूटीज़ को कंप्लीट कर सकते हो सको और टाइम पे प्रोजेक्ट दे सको। तो दोस्तों जॉब इन्फो की बात करें तो डिपार्टमेंट आपका रहेगा data entry का, इंडस्ट्री आपकी रहेगी मैनेजमेंट, कंसल्टेंसी एंड स्ट्रेटेजी। और एजुकेशन में अगर आपने टेंथ की है और ट्वेल्थ की है तो बहुत कम अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं आपके पास कि आप आराम से घर बैठे काम करने के लिए आप ढूंढते हो कि घर बैठे कुछ मिल जाए, मैं अपने घर वालों पर डिपेंड ना होना पड़े। तो यही सही वक्त है क्योंकि इसमें एजुकेशन लेवल कुछ नहीं है, आप आराम से अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हो। लेकिन आप अगर ग्रेजुएट हो या पोस्ट ग्रेजुएट की है आपने और आप तब भी घर बैठे काम करना चाहते हो, आगे की स्टडी करना चाहते हो, तो भी ये जॉब आपके लिए बिल्कुल परफेक्ट है। तो की स्किल्स की बात करते हैं आगे, तो आपको कंप्यूटर ऑपरेट करना आना चाहिए, बैक ऑफिस का काम रहेगा, टाइपिंग स्पीड आपकी अच्छी होनी चाहिए, नहीं है तो आप सॉफ्टवेयर के थ्रू अपनी टाइपिंग स्पीड अच्छी कर सकते हो। और एम एस ऑफिस की आपको नॉलेज होनी चाहिए जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जिसमें एक्सेल, वर्ड की आपको नॉलेज होनी चाहिए। दोस्तों अगर हम चौथी जॉब की तरफ बढ़ें तो चौथी जॉब भी data entry operator की है। कंपनी प्रोफाइल की बात करते हैं तो कंपनी जो है वो है रिफ्रेश आई स्कोप और एक्सपीरियंस जो रहेगा फ्रेशर्स टू फोर इयर्स। तो जो Job seekers हैं या जो हाउस वाइफ हैं, वर्किंग प्रोफेशनल्स हैं, उनके पास एक अच्छा टाइम है लॉकडाउन के टाइम पे कि हम आराम से काम कर सकें। तो फ्री हो अभी आराम से कर सकते हो, तो आपको करना भी चाहिए क्योंकि हो सकता है कि आपके घर में कुछ दिक्कत आ रही हो तो और आपको ये काम करके आपको कोई प्रॉब्लम आपकी सारी सॉर्ट आउट हो जाए। तो जो सैलरी पैकेज रहेगी वो है three lakh five thousand to seven lakh per year. और साथ ही जैसे कि बेसिकली आप ओवरऑल India से अप्लाई कर सकते हो, लेकिन लोकेशन आपकी रहेगी करनाल एंड चेन्नई। तो दोस्तों चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम जॉब डिस्क्रिप्शन की तरफ। आपको जो हाउस वाइफ हैं, जो घर पे रह के काम करती हैं, उनके लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है, वो आराम से काम कर सकती हैं। तो data entry की जॉब में जो निकली है जॉब वो है फॉर्म फिलिंग की और साथ ही copy paste की और data entry operator की, टाइपिस्ट की। आपकी बस कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी होनी चाहिए, मतलब आप हैंडल कर सके क्लाइंट को, जिससे भी आप काम करवा रहे हैं, कोई अगर काम दे रहा है आपको उसके लिए, और प्रेजेंटेशन स्किल्स आपकी अच्छी होनी चाहिए। बस यही रिक्वायरमेंट है इस जॉब के लिए। आपका जो जॉब टाइप है ये Part Time है, क्योंकि आप कुछ घंटे ही काम करते हैं, तो आपके ऊपर होता है वो आप दो से चार घंटे काम करना चाहते हैं, चार से छः घंटे। आप आराम से India में कहीं पर भी रह के काम कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है कि आपको किसी अलग एक ही लोकेशन से काम करना है। सैलरी आपकी रहेगी यहाँ पे महीने के हिसाब से अगर मैं बताऊँ तो thirteen thousand four hundred minimum, maximum twenty eight thousand two hundred. तो दोस्तों चलिए वहीं आगे बात करते हैं जॉब इन्फो की। तो डिपार्टमेंट रहेगा data entry और इंडस्ट्री रहेगी इंटरनेट ई कॉमर्स। और वहीं मैं एजुकेशन की बात करूं तो अगर आप पोस्ट ग्रेजुएट हैं या ग्रेजुएशन के साथ भी काम करना चाहते हैं, अंडर ग्रेजुएट है तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। टेंथ ट्वेल्थ पास स्टूडेंट्स आराम से अप्लाई कर सकते हैं इस जॉब के लिए और घर बैठे कमा सकते हैं।
और की स्किल्स की बात करूँ तो आपको टाइपिंग स्पीड आपकी अच्छी होनी चाहिए, आपको एम एस ऑफ़िस आना चाहिए, आप data entry operator रहेंगे, कंप्यूटर ऑपरेट करने की आपको नॉलेज होनी चाहिए बिकॉज़ सारा काम आपका बैक ऑफ़िस का रहने वाला है। दोस्तों चलिए अब पांचवी जॉब की तरफ़ बढ़ते हैं जो कि data entry की है और कंपनी है वो है कूल ट्रिप वेकेशंस, जिसमें कि आपको data entry और अगर आप सेल्स में हो तो उनकी कंपनी को प्रमोट कर सकते हो। सैलरी रहेगी आपकी two lakh minimum maximum nine lakh per year. Experience आपको चाहिए फ्रेशर्स और मिनिमम मैक्सिमम आपका फोर इयर्स रहेगा। लोकेशन आपकी रहेगी यहाँ पे बेंगलोर, चेन्नई, हैदराबाद। अदरवाइज आप ओवरऑल India से अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हो, लेकिन कंपनी जिस लोकेशन को प्रेफर करेगी वो मैंने आपको यहाँ पे बताई है। जॉब डिस्क्रिप्शन की बात करूँ तो यहाँ पे जो है प्रमोट करने के लिए कंपनी को बिजनेस के टूर, ट्रैवल एंड टूरिज्म को लोग चाहिए और उनकी जो सर्विस है वो अक्रॉस India में दी जाती है। और साथ ही आपको data entry का काम भी करना है और आपके पास अच्छी अपॉर्चुनिटी है यहाँ पे अप्लाई करने के लिए और अपने ड्रीम्स को फुलफिल करने के लिए। तो चलिए दोस्तों अब आगे बात करते हैं हम जॉब इन्फो की। तो डिपार्टमेंट आपका रहेगा data entry और इंटरनेट मार्केटिंग। इंडस्ट्री आपकी रहेगी advertising, M R P R events. और वहीं एजुकेशन की बात करूँ मैं क्वालिफिकेशन की, तो अगर आप टेंथ पास हो, ट्वेल्थ पास हो और तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। और अगर आप ग्रेजुएट हो और पोस्ट ग्रेजुएट हो तब भी आप एलिजिबल हो अप्लाई करने के लिए। की स्किल्स में आपको कंप्यूटर ऑपरेट करना आना चाहिए, सोशल मीडिया की थोड़ी बहुत नॉलेज होनी चाहिए, टाइपिंग स्पीड आपकी अच्छी होनी चाहिए और computer operator आप रहोगे तो उस चीज़ की नॉलेज होनी चाहिए। तो दोस्तों आप, आप इन पांचों जॉब के बारे में तो जान ही गए हो बहुत अच्छे से। तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा। तो दोस्तों अब आप मेरी वीडियो के बारे में तो जान ही गए हो पांचों कि ये home based हैं। और साथ ही अगर आपको अप्लाई करना है तो मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, उस लिंक पे क्लिक करके shine.com जो कि जॉब पोर्टल है जो जॉब्स के लिए आप अप्लाई कर सकते हो, उस पर जा कर के आप आराम से अप्लाई कर पाओगे। कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। सब्सक्राइब करने के लिए आप जब सब्सक्राइब करने जाओगे तो वहाँ पे बेल आइकन आएगा, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि आपको हमारी home based job की न्यू न्यू सीरीज़ के बारे में और न्यू न्यू वीडियोज़ के बारे में पता चल सके। और साथ ही दोस्तों अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। जैसे आप गेम खेल रहे हो वैसे ही आप जॉब शेयर करके उन दोस्तों तक ये data entry की part time jobs पहुंचा सकते हो ताकि वो घर बैठे अर्न कर सकें।